Corona के चलते 2020 साल शिक्षा से वंचित रहा। स्कूल को पूरी तरह बंद रखने से विद्यार्थियों ने स्कूल की सीढ़ी तक नहीं चढ़ी। स्कूल भी भंगार में पड़े रहे, लेकिन nagpur ग्रामीण पंचायत समिति के तहत आने वाले दवलामेटी स्थित हेटी की जिला परिषद प्राथमिक स्कूल के दो शिक्षिका घर में न रहते हुए पूरे लॉकडाउन में खुद पेंटिंग कर स्कूल की दीवारों को सजाया। दो दो कर बच्चों को चित्रों के प्रति प्रतीकों में माध्यम से शिक्षा दी है। nagpur से 12 किलोमीटर की दूर एक पिछड़े ग्रामीण इलाके में दवलामेटी स्थित हेटी में यह स्कूल है, लेकिन इसकी खूबसूरती इसे जिले के दूसरे स्कूलों से अलग बनाती है। स्कूल को जिला शिक्षा विभाग ने पुरस्कार से भी नवाजा है। खूबसूरती के साथ बेहतर पढ़ाई से हुआ कायाकल्प। स्कूल की शिक्षिका मनीषा चौधरी ने बताया कि कोविड 19 में बच्चों की शिक्षा का भारी नुकसान हुआ है। ऑनलाइन शिक्षा थी, लेकिन ग्रामीण के बच्चों के पास मोबाइल नहीं और कुछ बच्चों के पास मोबाइल है तो नेटवर्क नहीं। हमने corona के समय स्कूल को पेंटिंग कर सजाने का काम किया। दो दो बच्चों को बुलाकर शिक्षा भी दी। स्कूल की पेंटिंग तो मैंने खुद की है। शिवाजी महाराज का किला बनाया है, जिस, जिसको जिले में पुरस्कार भी मिला। पूरे corona काल में हम स्कूल में ही व्यस्त रहे और बच्चों को शिक्षा देते रहे। नियमों का पालन भी किया गया। अब कोई स्कूल में आते हैं तो हमारी सराहना करते हैं, यही हमारे लिए बड़ी बात है। हमने स्कूल की दीवारों को पेंटिंग से सजाया। दीवारों पर भारत के राष्ट्रीय प्रतीक जैसे राष्ट्रीय पक्षी मोर, फूल, बेटी बचाओ, पेड़ के चित्र, शिवाजी महाराज गढ़ किले, जिजाई शिवाजी महाराज के जीवन पर चित्र पेंटिंग बनाए गए ताकि बच्चों को सामान्य ज्ञान व इन सवालों को आसानी से सीखे। स्कूल के सौंदर्यीकरण से न सिर्फ शिक्षा के स्तर में सुधार हुआ है, बल्कि अभिभावक भी आकर्षित हुए हैं। इससे स्कूल में बच्चों की पंजीकरण संख्या में भी काफी इजाफा हुआ। पहले केवल 16 बच्चे, अब 40 बच्चे शिक्षा ले रहे हैं। अक्सर सरकारी स्कूलों में अंग्रेजी सही से न पढ़ाने की शिकायतें आती रही है। यह धारणा है कि सरकारी स्कूल में अंग्रेजी की पढ़ाई ही नहीं होती। स्कूल के अध्यापकों ने यह धारणा को भी तोड़ने की कोशिश की। बच्चों को अच्छी अंग्रेजी आने के लिए शिक्षिका भी अंग्रेजी पर पूरा ध्यान दे रही है। स्कूल ने 2018-19 को जिले से प्रथम बख्शीश शिवाजी महाराज राज्य व्यवस्थापन किले निर्मित को मिला। 2020 को कैलीग्राफी अक्षर सुधार उपक्रम के लिए जिले से दूसरा क्रमांक सम्मान मिला। हस्तलिखित उपक्रम, सुंदर अक्षर, कला की प्रदर्शनी का आयोजन किया जाता है। खेलों पर भी विशेष ध्यान दिया जाता है। स्कूल के मुख्याध्यापिका और शिक्षिका बच्चों में खेल के प्रति रुझान बढ़ाने की कोशिश करते हैं। विद्यालय के छोटे प्रांगण से मिड डे मील के बाद बच्चे रस्सी कूद, बैडमिंटन और फुटबॉल खेलते हैं। खेलों के लिए जरूरी सामान मसलन बैडमिंटन खेल से पूरे साहित्य उपलब्ध कराए जाते हैं। अगर ऐसी ही हर शिक्षिका की सोच हो तो बदल जाएगी स्कूल की तस्वीर। स्कूल में पढ़ाने के साथ साथ शिक्षकों ने स्कूल के सौंदर्यीकरण पर ध्यान देकर स्कूल के परिसर को स्वच्छ और पौधारोपण किया।
स्कूल को हरा भरा कर बच्चों को आकर्षित किया गया। स्वच्छ अभियान किया तो स्कूल की तस्वीर बदल जाएगी और सरकारी स्कूलों में बच्चे पढ़ने आएंगे। मुख्याध्यापिका उमा चौधरी कहती है कि एक समय था जब स्कूल में नाम मात्र 16 विद्यार्थी पढ़ते थे। कई बार कहने पर भी लोग यहाँ बच्चों को दाखिला नहीं करवाते थे, लेकिन स्कूल की शिक्षिका मनीषा के पेंटिंग से स्कूल सजने से अब स्कूल में 40 बच्चे शिक्षा ले रहे। वहीं पांचवी क्लास को भी अनुमति मिली। दोनों शिक्षिकाओं के प्रयास स्कूल के हालत बदल गए और बच्चों की संख्या भी बढ़ने लगी है। स्कूल की कंपाउंड दीवारें भी बन गई, बच्चों की किताबें। शिक्षिका मनीषा चौधरी व उमा चौधरी लॉकडाउन में घर में नहीं बैठी, रोजाना अपने स्कूल में आकर स्कूल को सजाने में लगी। स्कूल की दीवारों को उन्होंने बोलता बयान किया, साथ ही खुद ही उन्होंने खर्चा भी उठाया। जो भी स्कूल आते हैं उनकी सराहना होती है। स्कूल में रायगढ़ का किला आकर्षण का केंद्र रहा है। शिवाजी महाराज की जीवन चरित्र स्कूल की दीवारों पर याद दिलाता है। इस प्राथमिक स्कूल में एक मुख्याध्यापिका और सिर्फ एक शिक्षिका है। दोनों शिक्षिका पांचवी तक बच्चों की पढ़ाई करती है। बच्चों की शिक्षा में रुचि बनी रहे, इसलिए दोनों शिक्षिकाओं ने अपने स्कूल में पेंटिंग कर सुंदर बनाया। दवलामेटी ग्राम पंचायत ग्राम विकास अधिकारी विष्णु पोड़भरे कहते हैं कि स्कूल में हमारे गांव के बच्चे ही तो पढ़ते हैं, तो ऐसे में मेरी भी जिम्मेदारी बनती है कि हम स्कूल की मदद करें। गांव का हर बच्चा शिक्षित बने, वही गांव का भविष्य है। दोनों महिला टीचर ने स्कूल को सजाने का कार्य किया। उन्हें प्रोत्साहन मिलने के लिए मैंने भी सहयोग किया। अध्यापकों के सहयोग से यह संभव हो पाता है। इस कार्य के लिए स्कूल पोषण आहार मददनीस मनीषा चंदीवाले, नलू कपनीचोर ने भी सहकार्य किया है।
जिल्हा परिषद प्राथमिक शाळा दवलामेटी येथे सहाय्यक शिक्षिका म्हणून कार्यरत आहे. पंच केंद्र वाडी आणि पंचायत समिती nagpur. तर या शाळेत मी नऊ वर्ष झाले कार्यरत आहे. आल्यापासनं या शाळेची पटसंख्या अतिशय कमी होती. पंधरा सतरावर पटसंख्या आलेली होती, पण आत्ता आमच्या शाळेची पटसंख्या चाळीसपर्यंत आलेली आहे. गाव छोटं असल्याकारणाने पटसंख्या चाळीस आहे. तर ह्याच्या मागचं कारण असं की आम्ही सतत उपक्रम घेत आलेलो आहोत. तर याच्या पहिले आमचा हा किल्ले निर्मिती उपक्रम आणि शिवाजी महाराजांच्या राज्यकारभारातलं गाव हा उपक्रम आम्ही दोन वर्षापूर्वी राबवला आणि त्याला जिल्हा पातळीवरचं नवोपक्रमाचं पहिल्या क्रमांकाचं बक्षीस मिळालं. त्याच्यानंतर आम्ही ग्रामीण विद्यार्थ्यांसाठी समर कॅम्प भरवला. एक परीक्षा झाल्यानंतर एप्रिल महिना पूर्ण आमचे विद्यार्थी एक ते पाचवीपर्यंतचे सगळे शाळेत आले. त्या शाळेत त्यावेळी आम्ही त्यांना पन्नासपेक्षा जास्त कलांची ओळख विद्यार्थ्यांना करून दिली आणि त्याचीही आम्ही प्रदर्शनी भरवली. तर तोही आमचा जिल्हा पातळीवर वाखाणला गेलेला उपक्रम आहे.
आपण या ठिकाणी दवलामेटी हेटीच्या प्राथमिक शाळेमध्ये आहोत. दवलामेटी ग्रामपंचायतची लोकसंख्या ही जवळपास पंचवीस हजारापर्यंत आहे आणि इथे उच्च प्राथमिक शाळा टोली आणि प्राथमिक शाळा हेटी अशा दोन शाळा आहे. हा हेटी गावाचा परिसर म्हटलं म्हणजे एक आपण थोडासा शिक्षणात किंवा मागासलेला होतकरू समाज या ठिकाणी आहे आणि इथं एक ते चार वर्गापर्यंतची शाळा आहे. या शाळेमध्ये दोन शिक्षकी शाळा ही उमाताई चौधरी एच एम जवळपास चार वर्षापासून इथे आहे आणि मनीषाताई चौधरी सहाय्यक शिक्षिका नऊ वर्षापासून आहेत. या दोन्ही शिक्षकांची एवढी जोडी चांगली झाली, चौधरी चौधरी आडनाव एक आहे आणि त्यांचे एका रथाचे दोन चाकं असल्यासारखे ते आहेत. आणि ह्या चार वर्षामध्ये ही शाळा नावाजलेली शाळा आहे. त्याचं कारण म्हणजे या गावातून, हेटी गावातून मुलं शिक्षणासाठी कॉन्व्हेंटमध्ये, प्रायव्हेट शाळेमध्ये जायचे, कारण या शाळेचा दर्जा फार घसरलेला आहे असं जिल्हा परिषदच्या शाळेच्या बाबतीत लोकांचं मत झालेलं आहे.
BCN news के लिए वाड़ी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।